नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल पर फेक्षन आइस में BPSC Mains को ध्यान में रखते हुए GS Paper 1 को हम लोग बारी बारी से कम्प्लीट कर रहे थे इसमें हम लोग ने देखा दे हुआ था Art and Culture का पोर्षन Art and Culture का पोर्षन इसमें Maximum जो पोर्षन था मैंने कम्प्लीट करा दिया था जैसे कि पाल कला हो गया, मदवनी चितर कला हो गया, पटना कलम चितर कला हो गया ऐसे बहुत सारे पोर्षन को मैंने कम्प्लीट करा दिया था अब इसमें एक और important topic छूट रहा था 38 नमर का जिसका नाम है मौर्यकला अब इस मौर्यकला का अंतरगा 38 नमर में से Maximum मार्ष को किस तरीके से आप गेन कर सकते हैं इसके लिए दो चीज़ों पर बिसेस ध्यान देना होता है, एक तो होता आपके writing skill और दूसरा होता है कि इसमें आप कितने अधिक से धिक जो dimension को आप बड़ा कर पाते हैं जो कि मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूँ, तो मेरे साथ बिलकुल बने रही है, पढ़ाने का तरीका ठीक है, मेरा वहीं रहेगा flow chart के मादियम से, मौरे कला, तो आप लोग heading डालियें यहाँ पे, मौरे कला काफी बहुत बड़े dimension के अंदर गत हम लोग देखने का प्रयास करेंगे, सबसे पहले, यहाँ पे हम लोग बात करेंगे, भूमका अब इस भूमका के अंदर गत पूरा का पूरा आपको समझ में आएगा, हडपा काल से मौरे कला को किस तरीके से बहतर रूप देने का प्रयास किया उसके बाद दूसरे नमर पे हम लोग बात करेंगे, यहाँ पे बिसेस्ताय, या फिर इसका बिस्तार के रूप में समझ सकते हैं, राजकी या प्रसराई के रूप में समझ सकते हैं, या फिर इसको ठीक है, जो भी सोतंतर कलाकार, जो चितरकार थे, उसमें मोजूद उनके द्वारा भी बहुत सारी कला क्रितियों को बनाया गया था, इन सारे ही रूपों में आप समझ सकते हैं, तिसको मैं यहां पर दो भागों में बार देता हूँ, एक तो हो जागा यहां पर राज की अकला, राज की अकला का मतलब सिंपल से मतलब है यहां पर ठीक है, राज की प पार्टेन कल्चर के छेतर में वो पूरी तरीके से डिवलोप्मेंट कर सकें अब इसमें कोई इंपोर्टेंट सासक हैं जैसे कि यहाँ पे चंद्र गुप्त मौर्य का नाम आ जाएगा इसके दोरा बनाया गया दो चीज बहुत इंपोर्टेंट हैं खासकर हम लोग बात करें पार्टली पुत्र नगर का किस परकार से इसका ठीक है विष्थार किया गया और इसी के समय बनाया गया है इसके राजमहल मिश्थित राजपरसाथ को राजपरसाथ बहुत हम लोग विष्थार से देखेंगे उसके बाद दूसरा सासक यहाँ पे आजाएगा ठीक है, असो फूप इसके अलावा कुछ वेदिका भी इसके समय देखने के लिए मिल जाएगी। इसके अलावा गुः बिहार की भी इसके द्वरा यहां पर करवाये गई है। ट॥। चंदरगुप्त मौर्य का यहाँ पर हो जायेगा पोत्र, बने पोता, और सोक का यहाँ पर पोत्र हो जायेगा दसरत, धार्रके का पोत्र, ठीक है मैं यहाँ इंडिगेٹ कर दे रहा हूँ, अब दसरत भी यहाँ पर देखेंगे तो खास कर ठीक है, जो कुछ पहालीओं को तरगत देखेंगे तो कुछ यहां पर ठीक है जैसे कि कुछ सिकों का निर्मार आपको देखने के लिए मिल जाएगा जो कि पंच मार्क और आहत सिक्य का है एक डवलब्मेंट रूप यहां पर आपको दिखाई देगा ठीक है तो उसे भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है अब यहाँ पर हम लोग बात करेंगे दूसरे नमर पर कि जो भी यहाँ पर लोग कला के रूप में बनाया गया लोग कला के रूप में या फिर हम कह सकते हैं कि जो भी यहाँ पर स्वतंत्र जो कलाकार होते थे जिनको तो राज की प्रसराय नहीं मिलता था, सो तंत्र कलाकारों के द्वारा, इन लोगों के द्वारा भी बहुत सारी यहाँ पे मूर्तिया बनाई गई, मूर्तिया के साथ साथ आप लोग देखेंगे, तो मिट्टी के बरतन हो गया, मिट्टी के बरतन, मिट्टी के बरतन के लाओ देखेंगे यहाँ पे तो कुछ मनके के भी यहाँ पे सक्ष मिनते हैं ठीक है मनके मतलब समझ रहे हैं यहाँ जो भी आभूसल के छेत्र में जीसि की हडपकाल हो गए आप मुर्तिकला के छेतरे में मुर्तिकला के छेतरे में खासकर हम लोग बात करेंगे सारनात अस्थम की तो जो भी उसमें मवजूद ठीक है जो भी सेर का जो चीतर है उसको कैसे बनाया गया या उस टाप का बहुत सारा जो चीतर है देखेंगे तो कुछ राज की पुरसराई के द परिछण की, यहां पर अलोचना किया जाता है, यहां फिर हम लुका सकते हैं कि बिदेशी परभाव के रूप में हापे दिखाया जाने का प्रयास किया जाता है, इरान में उसमें सासकता ठीक है, अखमनी संबरा जी या फिर उसको ठीक हार किमिट एमपायर के रूप में भी तुर उसे हमें knights किया जाता है, कि हो ना हो, वहीं से सारा की सारा क addicted किया गया है, जिसको इन लोगों के दुरा. जिसका अलोचनात्मक पर इचल आप लोगों किस प्रकार से इसको defend करके लिखना है, किन-किन बिंदु ओंपे ठिक है अलोचना की जाती है. तो एक बहुत ही बैलेंस ठीक हम लोग इसका अलोजनात्मक पुरिच्छड करने की कोशिज करेंगे उसके बाद हम लोग बात करेंगे कि मौरेकला में जो भी अक्रितिया थी इसका धरम के साथ क्या संबन था धरम के साथ यहां आपको संबन्थ अस्टेवलाईज करने की कोशिज करना है और उसमें धरम तो सबसे फेमस धरम होई था बहुत धरम तो आप यहाँ पर समस सकते हैं बहुत धरम के साथ मौरेकला का संबन उसके बद लास्ट विम्लोग बात करेंगे यहाँ पर समिक्षा या फिर यहाँ पर एक निसकर्स के रूप में आप समझ सकते हैं समिक्षा या निसकर्स के रूप में तो आप इसी संदाजा लगा चुके होंगे कि कितना बड़ा dimension है हर एक चीज को बहुत है ठीक है चलिए हम लोग बारे बारे से हम लोग देखने का परयास करते हैं सबसे पहले बात करते हैं हम लोग भूमिका के भूमिका के ठीक है अब भूमिका के अंदर देखें यहाँ पर बात करें तो बहुत ही origin से हम लोग शुरुवात करते हैं से हम लोग बात करते हैं जब ही पसार काल से पसार काल से तो देखेंगे तो किसी रूप में कला हो गया या फिर समझ रहे हैं न बिज्ञान हो गया हरे के छेतर में बिकास होना यहाँ पर सुरू हो गया जैसे कि अगर हम लोग बात करें पसार कला में तो देखें आधिमानों क द्वारा बड़े बड़े अगर पत्थर का उपकरण बनाया गया तो उसको अपनी अवसाकताओ के अनुरूप उसको ढाला गया बड़े बड़े पत्थरों को भी एक सेप देने का प्रयास किया गया चाहे उसी कार की छेतर में क्यों ना हो चाहे अपने जीवन को असान बनान कि खैतर में क्यों न हो लेकिन क्या देखा ज़िवादी कि आते ह meiner स्कताव कंवादी बार दिखांप कर लांग्युआ नौपसाड कार और नौ पसाड काल में तो अब यहां पे जो भी आधी मानव था पूरी तरीकेस एक तरीकेस डेवलप हो जोगा था किरिसी कारे और अगयरा हो गया किरिसी कारे के साथ साथ यहां पे हम लोग आर्ट इन कल्चर के टॉप यूप कम लोग कंप्लीर कर रहे हैं तो उसको भी ध्यान में रखना होगा कि यहां पे जो भी उनकी हथियार थे, जो भी उनके ठीक है, डेली यूज के जो भी आपे समान हुआ करते थे, उस पे एक बहुत ही संदार एफेक्ट दिखाई देता है, हमें आर्ट एन कल्चर का चाहिए, मिरिद भान धी क्यों ना हो, मिटी के ठीके बरतन हो गया, या फिर चाहें और हथियार हो गया, लकड़ी के हथियार से लेके, पत्थर के हथियार से, सब यहां पे बहुत संदार दरीके से बनाया जाने लगा, फिर उसका एक हमें एक बिक्सित, ठीक है, जो स्वरूप हमें दिखाई देता है, हरप्पा काल में हमें दिखाई देता है बेहद ही संदार आप कर सकते हैं कि हरपा काल में हम लोग बात करते हैं जब भी कला या वस्तु कला का कला या वस्तु कला मैं बार बार बताता हूं ठीक है कला का मतलब कला है ठीक है अभी भी देखिए वर्तमार में इसके परियापत आउसेस जितना मिलना चाहिए था उतना नहीं है, लेकिन जितना भी आउसेस मिला हुआ है, चाहे मुर्तिकला के छेतर में, चाहे मनके के छेतर में, अलग-अलग छेतरों में जितना भी एविडेंस मिला हुआ है, तो अभी तक यहीं अन्मान लगाया जाता है कि एक बेहद ही एक उच अस्तर पे इस ठीके हड़पकाल में जो कला था वस्तु कला था हर एक छेत्र में डेवलप्र यहाँ पर कर चुका था लेकिन यह तो पूरी तरीके से ठीके ब्रेक लग गया चुकि हड़पकाल के पतन होने के पहस् इसकी जो निरंतरता है आने वाले समय में जितना डेवलप्रमेंट होना चाहिए था उतना नहीं हो पाया खास कर पसार काल के बास देखे न कैसे यहाँ पर डेवलप्रमेंट हुआ हरपकाल में लेकिन अब इस हरपकाल की निरंतरता आ गया आपको दिखाई नहीं देखी च और उस नया एरे का नाम है यहाँ पर वैदिक काल ठीक है अब वैदिक काल से आप लोग देखेंगे पूरी तरीके महाजनपद काल तक तो यहीं ठीक है चलते रहाता है महाजनपद काल तक जिसे वैदिक काल में ही देखेंगे चाहें यग्यों का बनाना ठीक है यग्यों को कि इस तरीके से आग जलाने के लिए कहिन कहीं अगर उसमें ठीक है इटो को रहके बनाया जा रहा है तो भी कहिन कहीं आर्ट कल्चर को यहाँ पर इंडिकेट कर रहा है धीरे-धीर महा जनपत काल आ गया फिर यहाँ पर कला वस्तु कला के छेतर में कुछ डेवलप्मेंट और है में दिखाई देने लगा जैसे कि बहुत सारे समराजयों में सिक्कों का प्रचलन धीरे-धीरे बबड़ने लगा आहत सिक्के जिसे बोला जाता था तो इस चीज को आपको समझना है तो महा जनपत काल तक आते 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 आप देखेंगे तो फिर से एक निरंतरता कला के खे कया की सुरवाती चरण और इसी दुनों का जो मिला जुला जो रूप आपको देखने के लिए मिलेगा वैदी काल और महाजनपत काल का मिला जूला रूप आप देखने के लिए मिलेगा मौरे काल में मौरे काल में ठीक है अब यहीं होगे मौरे काल अब मौरे काल ने कहा किया तो पूरी तरीके से मानव कलपना को बेहतर अकार देने का प्रयास किया मानव कलपना को बेहतर अकार बनाने का ठीक है प्रयास किया में समझ रहे हैं जो भी मानौ ने सोचा यहाँ पे उसको सक्षात बनाने का प्रयास किया गया हर एक छेतर में इसलिए मौरे कला को यहाँ पर ध्यान रखेगा ठीक है आप फिर मौरे काल को कला के इतिहास में देखेंगे ठीक है कला के इतिहास में इसको यूग बिभाजक के रूप में रखा जाता है यूग बिभाजक के रूप में रखा जाता है आप समझ रहे हैं कि इसे यूग बिभ देखेंगे तो उसका जो ओरीजिन था कला या वास्तिव कला के छेत्र में ए मोरिया टाइम से ही धीरे-धीरे डेपलप्मेंट होना शुरू हो गया था जो कि आज हमारे समाज में वहीं चीजे किसी निकिसी ठीक है रूप में बिक्सित रूप में आपको देखने के लिए मिल लातू इसके अलावा यहाँ पर पॉलिस पॉलिस में यहाँ पर रंगों का परियोग किया जाने लगा बहुतायत मात्रा में इन सबका जो अपलाई आपको दिखाई देगा जो अपलाई इन लोगों न किया वास्तुकला के छेत्र में वास्तुकला के साथ साथ मूर्तिकला सिक्का हो जाएगा सिक्वों के छत्र में जैसे कि इसमें ठीक है कुछ हत तक आपको कांसे और ठीक है कांसे के सिक्के भी आपको देखने के लिए मिल जाएंगे पेंटिंग का यहाँ परियोग किया है जबरजस्त मातरा में ठीक है वस्तु काला में देखेंगे यहां पे नकासे का परियोग जबड़जस तरीके से किया गया अलंकरण का इसमें परियोग जबड़जस तरीके से किया गया तिन सारे ही चीजों को देखें लिंक करके एकजाम में आपको लिखना होगा चुकि आपको यहीं समझना है मानो कला को आपे बेहतर रूप देने का प्रयास किया गया चुकि मोरेकाल के हम लोग बात कर ले आर्थिक या फिर राजनीतिक, समाजिक, धार्मेकिन सारे ही छेत्रों में देखेंगे मोरेकाल अपने आप में एक कंक्रीट एक मिल का पत्थर साबित होता है और किसी भी समराज में सारे चीज़े जब तक अच्छा नहीं होगा कभी भी देखेंगे तो वहाँ पे ठीक है मानव कलपना को मानव कला को एक बहतरीन प्रियास देने का प्रियास यहाँ पे ध्यान रखेगा नहीं दिया जाता है यह सारे चीज़े अच्छी होगी तभी तो कोई अच्छी एच्छी चीज़े बनवाएगा समझे इस चीज़ को अब आई हम लोग नेक्ट यहाँ पे बात करते हैं बिसेस्ताओ को लेके बिसेस्ताओ को लेके अब इस बिसेस्ताओ में मैंने दो चीज़ों का जिक्र किया था या फिर इसको आप बिस्तार कहा सकते हैं पहला था यहाँ पर राज की अकला और दूसरा था यहाँ पर लोक अकला तो सबसे पहले हम लोक बात करेंगे यहाँ पर राज की अकला का ठीक है जिसका जो प्रसरे यहाँ पर सासको के द्वारा यहाँ पर दिया गया सासको के द्वारा दिया गया और इसमें सर पर्थम जो सासक आएगा उसका नाम होगा चंद्रगुप्त मौर्या चंद्रगुप्त मौर्या ठीक है तो छोटा सा एक सब हेडिंग के रुप्या आपको डलना है चंद्रगुप्त मौर्या की चंद्रगुप्त मौर्यकी चंद्रगुप्त मौर्यकी ठीक है बेहदी संदार ठीक है समराज्य इसने भी चलाया और मना जाता है कि असोक का एक बहुत बड़ा जो भागगर असोक में ठीक है कलिंग की युद को हटा देंगे तो जितना बड़ा समराज्य मिलेगा कहिन कहिन चंद्रगुप्त मौर्यकी द्वरा ही ठीक है उकुपाय किया गया था तो चंद्रगुप्त मौर्यका जो ठीक है अपने आप में जो नाम परियापत है भारती इतिहास में द्यान रखेगा चंद्रगुप्त मौर्य इसके समय दो चीजों का आपको कला एवं ठीक है वास्तिव कला के छत्रे में देखने के लिए मिल जाएगा एक तो यहाँ पर यहाँ का राजपरसाद और दूसरा हो जाएगा यहाँ पर पातली पुत्र पातली पुत्र की जो बसावत भवन निर्मा को लेके ठीक है बिल्कुली हडपा काल टाइप का को दिखाई देगा हर एक छत्र में राजपरसाद और पातली पुत्र को लेके तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं जो काफी चर्चा में रहता है चंद्रगुप्त मौर्य का राजपरसाद राजपरसाद एकजाम में बार बार इसको पूझा जाता है इसके राजपरसाद को तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इसकी अवस्तिती की कहा है राजपरसाद सब्तो समझ में आई गया होगा इसकी अवस्तिती की बात करें वर्तमान में कहा मिल जाएगा आपको पटना में पटना में चेतर है, उस चेतर के नाम से आप लोग भली भाती परिचित होंगे, कुमकरार का चेतर है, ठीक है, कुमकरार का चेतर है, लगभग NMCH नलांदा मिर्कल कोलेज के आस पास कहीं जो चेतर है, ठीक है, कुमकरार, यहाँ पे आपको देखने के लिए मैं मिल जाएगी, बहुताय हो गया फर्स और चर्थ में देखेंगे ठीक है तो लकड़ी का बहुत आयत परियोग किया गया है इसके लाववा है यह कूर चीज मिली हुई है चालिस पॉलिसदार चमकदार पसाड अस्थम मिला हुआ है और मौरेकलीन पसाड अस्थम के सबसे बड़ी खासियत होती ठीक है लगता था कि ये कास्मक है ये कहीं पत्थरों पे बनाया गया है और उसमें थोड़ा बहुत ठीक है ना कासी अगर भी आपको देखने के लिए मिल जाएगी तो पसाड अस्तम इस सबसे बड़ी इसके खासियत ही ठीक है कि चमक कीला ध्यान रखेगा चमकीला यहाँ पर में एक सब जोड़ा है यहाँ पर चमकदार पसाड अस्तम यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी उसके बाद ठीक हम लोग इसके उलेखों की बात करें चुकि इतना बड़ा राजपरसाद है कुछ यहाँ पर इतिहासकार लोग आएगा ठीक है उस समय का और बताएगा इसके बारे में जैसे कि इसके उलेखों में सरबर्थम नाम आता है मेगस्थनीज का ठीक है तो यह नानी यातरी था जो आपको पताऊना चाहिए चंदरगुप्त मौरे के दरबार में आया हुआ था तो बहुत अधिक इसने बड़ाई किया है चंदरगुप्त मौरे की और चंदरगुप्त मौरे के से ठीक है मंधित समराज जी की ठीक है सार सबसे महान किरिती सबसे महान किरिती ठीक है इस राजपरसाद को बोलता है तो आपको लगना चाहिए यह इसे बात है किया जा रहा है राजपरसाद है क्या तो देखिए राजपरसाद का मतलब होता है सिंपल भासा में देखा जा तो इसको बोला जाता है सभाभवन जहां सास ठीक है सभा करता है सासक जहां बैठता है सभा भवन बकाइदे इसका साइज मिला है 140 इन्टू ठीक है 120 फीट का लंबाई गुणे चोड़ाई के रूप में से आप समझ सकते हैं इतने बड़े ठीक है एरिया में ठीक है इसको बनाया गया था उस समय तो अब समझ रहे हैं यह क्या बोलड़ में अगर स्थनीज की मानो जाती कि यह सबसे महान कृती है अभी तक ऐसा कहीं कुछ बनाई ही ने गया था वही एक और ठीक है युनानी ही इतिहासकार होता है एरियन तहां रखेगा एरियन एरियन उस समय ठीक है दुनिया के सबसे परसिद नगरों की इससे क प्रिजन करता है एक नगर था यहाँ पर सुसा और दूसरा नगर था यहाँ पर एक बतना एक बतना बोलता है रियन कि इससे भी कहीं सुंदर ठीक है पार्टली पूत्र का अर्थाद चंद्रगुपत मोरे का यहाँ पर राजपरसाद है वहीं आगे चलके मोरे समराजिक ब द्वारा भी यहाँ पर बोला जाएगा ठीक है कि अपने याप में ठीक है एक दम आकरसक चीज है आकरसक ठीक है और एक विक्ति का और नाम यहाँ चीनी यातरी का नाम आएगा फाहयान का नाम आएगा फाहयान बोलेगा कि हो नहों इसको मनुस्यों के द्वारा इसको बनाया की जरूरत है विशेस ताओ के रूप में समझने की जरूरत है तो कुछ ही इस टाइप की संवर्चना थी लगभग देखेंगे तो आयता कार टाइप का इसे ठीक है ऐसे सबसे बड़ी इसकी जो खासियत थी यहाँ पे जो पीलर लगभग बोला जाता है कि 84 पिलर एकदम समझ रहे ना 84 पिलर इसमें लगाया गया था इतनी सुन्दर तरीके से ठीक है लगभग 84 पिलर तो मैं यहाँ पे संख्या लिख देता हूँ 84 पिलर वाला ठीक है आप कह सकते हैं एक बिसाल कच्छा के रूप में हम मौझूद था, विसाल कछ्छा के रूप में मौझूद था, अब कछ्छा है यहाँ पे तो कुछ न कुछ इधर लगा जरूर ही होगा, ठीक है, तो जो भी यहाँ पे पिलर जो होता था, इसमें बताया गया है कि इसमें सोने की ठीक हैं, लट्टा या फिर चांदी की जो च परकार के जो भी वस्तू है ठीक है उनके यहां पर चित्रों को भली भाती हर एक पीलर में इसको बनाया गया है साजावर के रूप में इसके उपर कुछ है ने जैसे पीलर को पर होता है ना मतलब किसी परकार का मतलब जन्तू का चित्र हो गया जानवरों का चित्र हो गया बकाईदे इस साइट पे कौने में बताया गया है कि यहाँ पे सासा का बैटने के लिए जो भी राज सिहासन होता था यहाँ पे लगा रहाता था और नीचे बैटने के लिए जो भी मंतरियों के लिए ठीक है बैटने के लिए यहाँ पे लगा रहाता था तो बहुत ही संदार है बोला गया लकडी से यहाँ पर बनाया गया था लकडी से बनाया गया था जो आज भी इसका जो evidence है ठीक है वर्तमान में कुमहरार के छेतरों में देखने के लिए मिल जाएगी अब यहाँ पर दूसरी हम लोग बात करते हैं पाटली पुत्र की कि पाटली पुत्र के बारे में है पे क्या वर्डन किया गया है कि इतना इंपर्टेंट हो जाता है पाटली पुत्र की ठीक है तो इसका जो उलेक आपको देखने के लिए मिल जाएगा उलेक मेगस्थनीज की इंडिका में मेगस्थनीज के लिखी गए जो बुक है इंडिका लेकिन ध्यार रखे जाए जो इंडिका है अपने मूल स्वरूप में नहीं है ठीक है मेगस्थनीज ने जो बुक लिखा हुआ था इंडिका वो तो बहुत पहले है ठीक है बरबाद हो गया खतम हो गया अब उसका संसोधित वर्जन है जो कहीन कहीं इसमें कुछ ठी गया होगा मेगस्थनीज ने नगर की बिसालता और नगर निगोजन पर बल दिया है जैसे कि यहाँ पर हडपा काल में हडपा काल का आप लोगों ने जरूर पढ़ा होगा कि नगरियों जो सभता कितनी यहाँ ठीक है बिक्सित थी कुछ उसी परकार का यहाँ आपका देख को लिए रखेए मिल जयगा तो इसकी विसेस्ता 5 मैं आप ठीक है नमबर मन आप लोग देखेंगे थोड़ा सा पर ठीक है, मानके चलिए गिए फूरा पूरा जो च्छेत्र है Suppose करिए कि ये वहीं जो च्छेत्र है ये पार्टली पूतर का च्छेत्र है पार्टली पूतर का जहां सासक रहता है तो बोलता है कि चारो और उसने क्या किया था सासक ने तो प्राचीर और दुर्ग का निर्मार किया था प्राचीर और दुर्ग का निर्मार करवाया था फिर बोलता है कि बीच बीच में यह देख रहे हैं न यह जगह जगह पे बीच बीच में यहाँ पे जो खाली जगह छोड़ा गया था बीच बीच में खाली जगा छोड़ा गया था चुकि यह प्राचीर दूर गे बहुत उची होगी और बीच में यहाँ पे छोड़ा गया था खाली जगा तीर को चलाने के लिए चाज ताकि कोई भी दुस्मन आए तो उसको यहाँ पे मार गिराया जाए ठीक है तो इसका जाएगे, चार और बोलता था कि यहाँ, यह देख रहे न hackers, चौर यहाँ फॉर छाइन बनाया जाता है, सब यह आपकर लाल करेखलाम देखने के लिए मिल जायगा, तो यह पे चार और ध्यान रखेगा, है भ्याइज बनाया जाता था चार और खाई, ठीक है, जिसकी दोहरी और इसकी चोड़ाई होती थी लगभग 600 फीट बहुवली मूभी आपने जरूर देखा होगा देखते होंगे न किस प्रकार से में दर्वाजा की नीचे ठीक बहुत बड़ा खाई होता था पानी उसमें होता था भरके और फिर नगर में परवेश द्वार के लिए मान 570 टावर लगाया गया था 570 टावर उपर ताकि और भवे देखें टावर की रूप में आप समझ सकते हैं ठीक है तो कुछ इसी प्रकार की बिस्यस्ताओं को आपको बॉर्डन करना है ऐसे दिखें इमेज के माधिय हमसे दिखाने से उस चीज़े किलियर हो जाती है ये क्ल रूपत मौरयोगरा कुछ भी हो ठीक है नाम तो यहां पर असोग कहीं आता है तो असोग के द्वारा बनाई गई जो भी यहां पर कलाकृतिया है जैसे कि सबसे पहले हम लोग बात करेंगे अस्तंब की तो अस्तंब एक पीलर के रूप में समाझ सकते हैं पीलर होता था और चोटी पर इसके पसू की आकरिती होती थी, जैसे कि सांड हो गया, सेर हो गया, हाथी हो गया, अब यह स्तंब आपको दो परकार काते देखने के लिए मिल जाएगा, एक तो हो जाएगा यहां पर लिपी बद, लिपी बद की मतलब समझ रहे हैं ना यहां पर कि बिल्कुल क कुछ न कुछ उसमें लिखा गया होगा लिपी बद जैसे कि यहाँ पे कुछ एक्जामपल के रूप में समझ सकते हैं दिल्ली मेरट इन सारे ही अस्तंबों से आप लोग भली भाती मतलब परिचीत होंगे इसमें फिरोसा तुगलक का नाम आएक अकवर का नाम आएका सब इसमें परियाग प्रस्ति का भी जिक्रि मिलता है जो कि ठीक है जो हरिष्यर के दवरा समुदर गुप्त का दरवारिका भी था बहुत ही इसमें बढ़ा चड़ाक लिखवाया गया था राम पुर्वा का अस्तंब हो जाएगा सारनात इसके अलावा यहाँ पे लुम्बनी इसके अलावा यहाँ पे लुम्बनी ठीक है तिन सारे ही जगों पे आपको लिपिबध अस्तंब देखने के लिए मिल जाएगा लिपिबद अस्तम basically हाँ पे होता क्या था तो सासक का फर्मान का सकते हैं जैसे वर्तवान में ठीक है कोई भी गर ठीक है चीजों को अगर बताना होगा लोगों को तो समिधान के माधियम से कानून के माधियम से बता दिया जाता है तो उस समय सासक ठीक है दूसरा था यहाँ पे साधा अस्थम, साधा अस्थम इसमें कुछ लिखा नहीं होता था, ठीक है, साधा अस्थम, बिल्कुल प्लेन, जिसे कि बसाड हो गया, इसके अलवा यहाँ पे हो जाएका कोसरा, बसाड और कोसरा में बिल्कुल साधा अस्थम, उसके बाद हम लोग ब साची का स्तूप। जिसको युनेस्को साइट में सामिल किया गया है। इसके अलावा पसार वेदिका आपको देखने के लिए मिल जाएगी। मना जाता है ठीके कि इसका जो भगनावेस जो मिला हुआ है ठीके चाहे हो सारनात का हो चाहे बोध गया का हो वहां का ठीके जो भी पसाड जो वेदिका है वेदिका समझ रहे है न यहाँ पर अस्तूप के ऊपर बनाया जाता था या फिर बिहारों के आसपस बना जाता था वे बहुत सारे गुहा विहारों का आपको ठीक है, नाम यहां पर जानने के लिए मिलेगा, उसमें मौझूद छोटी-छोटी जो विहार है, उसके विभारे में जानने के लिए मिलेगा विहार का मतलब क्या होता है तो भीचुओ का निवास अस्थान जैसे कि देखेंगे सुरवात में आजीवक जो भीचुक होते थे वे भी इन गुफ़ भी हरुम रहते थे फिर बाध वाले आ गए वे भी रहने लगे जैन वाले आ के ये सब भी रहने लगे ठीक है नगारजिनी गुफा में, फिर नगारजिनी पहाडी में, जो कि वर्तमान में आपको मिल जागा है, जहानाबाद में, नगारजुनी पहाडी जहानाबाद में ठीक है, सबकों हम लोग बारी-बारी से यहाँ पे देखेंगे चले सबसे पहले अम लोग बात करते हैं इसके अस्थम्बों के बिल्कुल ही मेरे साथ ठीक है आप लोग बने रहे हैं सारे चीजों को यहाँ पे लिख लिख के आपको समझाया जाएगा तो number one यहाँ पे हो जाएगा अस्थम्ब अब अस्थब में आपको कुता ही नहीं बरतना है तो रहत कॉंपी पेन निकलना है और मेरे साथ बनाना है ताकि एक ही बार में आप लोगों की सारी सारी चीजे किलिए हो जाए तो स्थब मनाने के लिए सबसे पहले उसका क्या चाहिए चौड़ा अधार चाहिए चौड़ा यहाँ पे अधार यहाँ पे हो जाएगा अधार उसके बाद से यहाँ आपको ठीके नीचे अधार के तरफ चौड़ा होना चाहिए उपर जियो जियो जाएंगे इधर पतला होना चाहिए कुछ इस type का संरचना इस type की कुछ संरचना आपको यहाँ बनाना है इधर आप क्या देख रहे हैं जव हम उपर के तरफ जा रहा है इसमें देख रहे हैं यहाँ पतला होते जा रहा है पतला होते जा रहा है इसी को यहाँ पर बोला जाता है गवादम लाट गवादम लाट ठीक है इसी को कहीं आपको तना भी देखने के लिए मिल जाएगा तना उपर जाएंगे यहाँ पर तो यहाँ पर कुछ ही टाइब की अकरिती आपको दिखने के लिए मिल जाएगी जिसको बोला जाता है मेखला मेखला और मेखला के जस्ट उपर ठीक है आपको मिल जाएगा उल्टा कमल तो कमल बनाने तो मुझे बहुत अच्छा नहीं आता है लेकिन थोड़ा बहुत इसारा करेंगे तो के कमल आपको यहाँ पर बन जाएगा ठीक है तो यह हो जाएगा कमल ठीक है कैसा कमल आपको बताना है उल्टा कमल उल्टा कमल इसी को अवांग मुखी कमल भी बोला जाता है अवांग मुखी कमल अवांग मुखी कमल ठीक है उल्टा कमल उसके बाद यह बीच का जो इलाका है छोटा सा इस टाइब का होता है ठीक है इसे इसको बोला जाता है कंट और इसके उपर एक बेस के अधार पे ठीक है इसका एक अधार टाइब का इतर चौवकी बना होता है इस टाइब का इसको बोला जाता है चौवकी इसी चौवकी में देखेंगे तो क फिर इसके उपर बना जाता है पवसू की आकरिती, तो यहां पर पवसू की आकरिती यहां पर बना जाते हैं, यहां पर मैं सेर का चित्रे में बना देता हूँ, कुछ इस टाइब का आपको समझ जाना है, ठीक है, सेर का चित्र, ठीक है, तो यहां पर पवसू की आकरिती आप को देखने के लिए मिल जाएगी पासू की आकरिती में मैं यहाँ पर बना दे रहा हूं सेर देर केगा सेर सेर का कुछ सिंबॉलिक मतलब होता है खासकर जो सारनाथ अस्तम में बना हुआ हुआ है उसको बोला जाता है अहिंसक मुद्रा में सेर है अहिंसक मुद्रा में सेर को दिखाया गया है और सेर को के हो तो सेर को अलग अलग पर तीको कुरूप में दिखाया गया है सेर देखे इतनी ताकतवर होने के बाद भी अपने सक्ति पे कंट्रोल करता है कि इतना उस पे ठीक है पेसेंस होता है सायम होता है अपनी नए तिकता का भी पूरी तरीके से ठीक ह यह मतलब कर सकते हैं एक मैसेज देता हुआ नजर आएगा कि सेर देखते होंगे दुसरे का सिकार जल्दी ठीक है मतलब छीनता भी नहीं है और फिर दुसरे पसव के द्वारा किया गया सिकार को ठे सेर उसे कंजूब भी नहीं करता है तो यहां पर ध्यान रखेगा अहिंसक मुद्रा में जो भारत की कहीं बीदेष निती को भारत की बीदेष निती को भी यहां पर इंडिकेट कर दियें के भारत खुद एक परमाडू संपन देश होने के बाद भी धुर्षे पे फोस्ट ठीके नो फोस्ट युव्ज की पॉलिसी पे चलता है भारत की भिदेश निती को दर साथा है लेकिन हाल भारत का दूसरा नया संसद भवन विश्टा तो उसमें एक दाहरते हो चित्र का ठीक है शेर के चित्रे का अंगन किया गया था जो आप लोग ने निज में जरूर सुना होगा तो इसा बोला जाता है कि देखो भारत की जो बिदेशनीती या क्रामक बिदेशनीती के तरफ चल पड़ा है खेर तो यहाँ पे थोड़े इसके बारे हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं बिल्कुल इसको आप लोग ध्यान से देखेंगे तो यह लाल बलुगा पत्थर से बिल्कुल ही आपको देखने के लिए बिल्कुल ही आपको देखने के लिए मिल जाएगा गोलाकार बहार रखेगा गोलाकार एकदम गोल ठीक है इसके हम लोग लंबाई की बात करें तो लगवग 20 फिट से लेके 50 फिट उचाई तक उचाई तक ठीक है वजन की बात करें तो लगवग 50 टन के आसपास दूर से देखेंगे तो लगेगा कि यह एकास्मक है यह कहीं पत पॉलिस का जब परियोग किया जाता है तो लगता है ठीक है बीच में जो ज्वाइंट होता है और ढग जाता है ठीक है चमकदार यहां पर पॉलिस ठीक है खासकर इसमें धातू का पॉलिस ठीक है लगाया जाता है और इसमें और ध्यान रखेगा इसको सजाया जाता है सजा जाता है तो इतना आप लोगो को idea हो गया होगा कि अस्तम में इतनी बाते परयापत है यहीं होता है पुरा पुरा अस्तम ठीक है तो इसे हैप लोग एक जाम बना पर जरूर आईएगा उसके बाद हम लोग यहाँ पर next बात करते हैं यहाँ पर कि इन अस्तंबो में देखेंगे तो एक मूर्ती लगा हुए ध्यार रखेगा इन अस्तंबो में एक मूर्ती लगा है तो यह मूर्ती कला को भी हम लोग यहीं पे ठीक है कभर करने का प्रियास करते हैं मूर्ती कला अभी मैं आपको देखा था नहीं हापर जो मूर्ती यहां जो बना हुआ है मुर्ति, इस मुर्ति के बारे में हम लोग जान लेते हैं, मुर्ति कला, ठीक है, तो माना जाता है कि हरपा सभेता के बाद देखेंगे, तो बेवस्थित जो मुर्ति कला है, हमें इसी समय दिखाई देगा, हरपा सभेता के बाद, हरपा सभेता के बाद ये क्या होता था तो अस्तम के उपर, ध्यान से देखते चलिए, अस्तम के उपर देखेंगे यहाँ पर ठीक है, अस्तम के उपर एक पसु आकरिती इसमें लगी होती थी, पसु आकरिती होती थी, अब ये जो पसु आकरिती है, किसीन किस रूप में देखे देंगे, तो राज कि अकला को indicate कर रही है राजकी अकला को indicate कर रही है ऻेंगावी बूत से सम्वंधित जिक बनाया जाता था खासकर रा सोक के समय चाहें वो लोग बात करें सीहकी विरीसब हो गया बैल हो गया इन सब के बारे में आप ठीक है बनाया जाता था जैसे एक एक जामपल के तोर पे देखें, अस्तम में, एक जामपल के रूप में था, हम लोग एक जामपल लिलते हैं, यहाँ पे सारनात का, सारनात का अस्तम, ठीक है, उसके उपर जो मुर्ती लगी हुई है, तो देखेंगे सारनात के में ठीक है, तो उस सबसे उपर जो रखेगा चौकी की उपर यहां पे बैल बैल हो गया इसके अलावा हाथी घोड़ा ठीक है सी इसके अलावे एक और इंपोर्टेंट चीज बीक बीच में धरम चक्र परवर्तन धरम चक्र परवर्तन अब याद कि रिए बुद्ध का जो धरम चक्र परवर्तन जब बुद्ध पहली बार ठीक है सिच्छा गरण करने के बाद पहली बार जब उपदेश दिया था उसी को बोला गया धरम चक्र परवर्तन तो सारी की सारी जो बाते हैं देखेंगे तो किसी ने किसी रूप में देखेंगे तो बुध के जीवन का प्रती के रूप में इसको यहां पे दि किया गहती रहंगे जьяंडे के भीचों बीच लगी होती है जो कि समय का सुचक है भीच दिलिया ठीक है टाइम 24 घंपे ठीक है चलता रहना चाहिए अब यहां पर इसमें कुछ हमलोग बात कर लेते हैं बिहार की भूमी में बिहार की भूमी में कुछ important तथ्यात्मक चीजे है इसे आपको ध्यान में रखना होगा जैसे कि यहाँ पर हम लोग बात करते हैं लौरिया नंदन गड़के लौरिया नंदन गड़के तो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा सीह की मूर्ति उसके अलावा यहाँ पर लौरिया अरे राज हो जाएगा एक हो जाएगा लौरिया अरे राज यह आपको देखने के लिए मिल जाएगा पूर्वी चंपारान में और यह है लौरिया नंदन गड़के पस्च में चंपारान में ठीके तलोरिया, अरे राज में आपको हो जाएगा यहाँ पर विडिसव, बैल का चीन, इसी के अलावा कुछ होर भी देख लेती है इसके अलावा, बसार में जैसे सीन का चीन हो जाएगा, सीन, और उत्तर परदेश उत्तर परदेश में जगा का नाम है संकिसा संकिसा में सिह की मुर्ति आपको देखने के लिए मिल जाएगी इसके लावे एक और जगा है बिहार में ही राम पुर्वा यहाँ पर आपको बैल की आकरिती देखने के लिए मिल जाएगी इसे आप लोग ध्यान में जरूर रखिएगा तो किस प्रकार से इसका निर्माड कराया जा आता था आई होप आप लोगों ने समझ लिया होगा बहुत ही सुन्दर तरीके साब देख पा रहें यहाँ पे इसका निर्माड यहाँ पे कराया जाता था अब आई हम लोग यहाँ पे नेक्ष्ट बात करते हैं अस्तूप की अब चुक्कि यहाँ पे अस्तम के बाद नेक्ष्ट जो सिगमेंड था वो था यहाँ पे अस्तूप तो अगला आपको हेडिंग ड़लना है अस्तूप ठीक है तो देखे शुरुवात में अस्तूप के द्वारा मना जाता है जो अस्तूप का बनवाया गया बुद्ध के जीवन उत्सव मनाने के लिए अस्तूप शुरुवात में जो बनाया गया बुद्ध के जीवन उत्सव को मनाने के लिए उन्हें होता है बॉट्टे टाइब का जीवन उत्सों को मनाने के लिए लेकिन आगे चलके यहीं जो अस्तूप है बौध परंपरा का पूरी तरीके से यह हिस्सा बन गया और आगे चलके अस्तूप को धंब का भी ठीक है परचार परसार के लिए अस्तूप के द्वारा इसा बन गया बौध धरम का और असोक ने भी धंब का परचार परसार करने के लिए अस्तूपों का सहारा लिया अब थोड़ा अस्तूप के बारे में आपको जानना बहुत जरूरी हो जाता है सबसे पहले इसके बारे हम जानेंगे हम लोग इसका अर्थ क्या है ठीक है अर् देखिए यह हुआ कैसे है थोड़ा इसके बारे में आपको ठीक है जनकारी ले लेना चाहिए तो माना जाता है देखिए कि जब ठीक है बुद्ध को मोक्ष की परापती हुई महा दिर्मार की परापती हुई आपको ध्यान होगा मोक्ष की जो बुद्ध की परापती हुई कुसी नगर में हुई, उत्तर परदेश के कुसी नगर में, अब जैसे ही यहाँ पे बुद्ध को मुक्च की पराप्ती हुई, मैंने सिंपल भासा में कहें, ठीक है, तो बुद्ध की जब मिरुद्धी हो गई, तो देखिए जो सासक थे, लगभा लगभा यहाँ पे आठ सासक पहुँच गए, कि बुद्ध की सरीर हमें दो, हम भाईन की जो अंतिम किरिया के कलाप है, हम करेंगे, अब समझ यहीं सबसे बड़ी समस्य का कारण है, अब सरीर एक है लेने वाले आठ, आठ यहाँ पे पहुच गए है, तो क्या सरीर को काटा तो नहीं जाएगा, तो ही हुआ कि बुद्ध को जहां पे ठीक है, मुख्च की प्राप्ति एक कुसी नगर में उनके असली सरीर को भाई, वहीं रहने दिया जाए, लेकिन जो भी उनसे संबंधित जो भी परतीक है जैसे उनका खड़ा हो गया, बाल हो गया नाखुन हो गया, ठीक है उनका मतलब समझ रहे है न, पादुका हो गया इन सारे ही चीजों को हम लोग आपास में बाट लेंगे और फिर उसकी हम लोग आगे चलके पूजा करेंगे, तो में जगा, मतलब में जो कारण था, यहीं था उसी नगर में ध्यान रखेगा, आठ जगा हो पे आठ जगा हो के आपे सासक पहुँच गए अब जो भी सासक मान के चलिए, कोई अगर इनका भीच्छा पात्ते कर लेके जा रहा है तो धीरे धीरे, ठीक है, अस्तूपों में इस भीच्छा पात्रे को रखा जान लगा, कई सारा अस्तूप ऐसे करके यहाप इक्स्पेंड होने लगा देख रहे हैं, आप इूरेनियम के नाभी की तरह फैन ले लगा, फैल ले लगा आप लोग समझ चुके होंगे, अब दूसरी में लोग बात करते हैं, इसकी संराचना को लेके इसकी संराचना या फिर इसकी बिसेस्ताई, किस परकार से इसका निर्मार किया जाता था, अभी हम लोग समझ जाएंगे इसके बाद देखेंगे तो इन अस्तूपओं का कुछ परकार भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा, परकार, ठीक है जैसे कि का परकार का सरीदिक अस्तूप है, उधेसिका है, संकल्पित है ठीक है यह काई परकार का अस्तूप होते हैं, हर अस्तूपों का अलग गुदेश से होता है इसमें हम लोग बात करेंगे फिर परमुक अस्तूपो की परमुक अस्तूपो की तो चलिए बारी बारी सीदे हम लोग देखते हैं ठीक है तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इसकी सनरचना को लेगे चुकि यहाँ पर अर्थ में तो आप लोगों ने देखे लिया क्या है अब heading डालिए, sub heading डालिए, सनरचना या फिर इसकी बिसेस्ताओ के रूप में आप समझ सकते हैं सबसे पहले एक line खीजना है, यह line नहीं, बिसेकलि एक अधार है इसी अधार पर देखेंगे, तो उपर से एक अंड अकार का अर्ध चंदरकार ऐसे यहाँ पर होता है देखेंगे न, गुम्बत की तरह, इसको बोला जाता है अंड, यहाँ पर बोला जाता है अंड, ठीक है और यह अंड जिस पर यहाँ पर टिका हुआ है, यह जो भाग है, यहाँ सब लोग देखते चलिए, इसको बोला जाता है मेगी मेग ही या इसी को चबूतरा बोला जाता है चबूतरा जिस पर ए अंड टिका होता है अब यह बिल्कुल ही ठीक है होलो आस्फियर ट्राइब का मामला होगा बिल्कुल बीच में यहाँ पर खाली जगा होगा यह जो देख रहे हैं यह इटो से यहाँ पर इसका निर्मार किया जाता है च्छात टायप का समझ सकते है बीच में छोकję खाली जगाँ मंदिर मस्जिद इसका इश्म निर्मार किया जाता है इसका किया जाता है अब जाश्ट इसके नीचे देखेंगे आपको ठीक है मिल जागा परदच्छड़ा पत यह वास्तों में क्या है तो यह ऐसे गोलाकार है द्यान रखेगा गोलाकार है चुकि यहां पर 2D मेरे पास ठीक है एक पेपर है तो इसमें मैं 3D में नहीं देखा सकता हूं लेकिन यह गोलाकार आपको 3D में समझना है ठीक है यह वाला भाग उपर होगा तो यह वाला जो भाग कहला जाता है परदच्छड़ा पत परदच्छड़ा पत परदच्छड़ा पत मतलब मंदिरों करते हैं मतलब हिंदु धरम को लोग चक्कर करते हैं ठीक है मंदिरों का चक्कर कारते हैं तो इससे ही बहुत धरम से समंधित लोग यहां प इसी में यहाँ पर रेलिंग लगा होता है, ताकि जब कोई परदच्छडा पत्थे करें, तो कोई गिर न जाए, तो रेलिंग लगा रहता है, पत्थर का रेलिंग लगा होता है, अब इसके बाद देखेंगे, यहाँ पर मेन में इंट्री करने के लिए यहाँ पर चारों दि साव सिया पिंटरी यहाँ पर ले सकते हैं तोरण द्वार यहाँ पर होता है अब आए सबसे IMPORTANT यहाँ पर UNDA के उपर यहाँ पर देखेंगे तो बॉत धरम का सबसे IMPORTANT पार्ट यहीं होता है जिसको बोला जाता है हर्मिका हर्मिका ठीक है इसमें क्या होता है ध्यान रखेगा तो हर्मिका में यहाँ पे आवसेस रखे जाते हैं किसके आवसेस तो बुद्ध और जो भी बुद्ध के पिरिये जो सिसी जो हुए है जो बौध धरम को आगे लेके गए हैं उनकी दात हो गया नाखून हो गया चरण पादुका हो गया ठीक है भिक्षा पात्र हो गया छोटी छोटा टुकडा इसमें यहाँ पे ध्यान रखेगा रखा जाता है ठीक है पेटी निमा एक्सन रचना होता है इसी के उपर आपको देखने के लिए मिल जाएगा एक डंडी जिसको बोला जाता है इसको यस्टी और यस्टी के उपर यहाँ पे छत्र लगा होता है इसमें तीन डंडी छोटी छोटी यहाँ पे लगी राती है अब इसका तीनो हो जाता है यहाँ पर उधारता सरद्धा सम्मान उसके बाद हो जाता है यहाँ पर उधारता तो कुल मिला के यहीं है संरजना अस्तूप की संरजना ठीक है तो थोड़ा बहुत आपको यहाँ पर मेंसन कर देना है कि यह और्ध वृतकार संरजना है अर्ध विर्दकार संरचना है बिलकुल मन्य कैसे दिखा दरे एक उल्टा बॉल की टाइफ उल्टा कचोडे के टाइफ ठीक है उल्टा कटोरा की भांथी उल्टा कटोरा की भांथी एट और पत्थर से इसका निर्मार किया जाता है इंट और पत्थर से इसका निर्मार किया जाता है इसमें अलंकरण का भी परियोग क्यूब किया जाता है अलंकरण का जो परियोग है खासकर तोरर द्वार में जो तोरर द्वार है इसमें आपको देखने के लिए मिल जाएगा और जो अलंकरन का परियोग किया जाएगा तोरण द्वर में ध्यान रखेगा इसमें जो भी चित्र बना जाता है बुध से सम्मंदित खासकर बुध सम्मंदित जो जातक कथाओं को इसमें वॉर्डन किया जाता है कि बुध छोटे में कैसे थे, ठीक है ऐसे ठीक है, सब यहाँ पर बताया जाता है, हाथी का चित्र, फुल पतियों का चीन, ठीक है, सब यहाँ पर इंडिकेट किया जाता है, इस तोरण द्वार में वाज़ा करते हैं, इतना अब लोगों को समझ में आ गया होगा पुरा पुरा यही था, सब रजना विसस्ता है, अब यहाँ पे कुछ हम लोग देख लेते हैं, कुछ इसका परकार था, ठीक है, तो परकार को मैं यहाँ पे मेंशन कर जाता हूँ, यह से नमबर वन हम लोग बात करें हाँ पे, सारीरीक अस्तूप, नाम में ही सारा एक सारा चुपा हुगा है, सारीरिक अस्तूप, सारीरिक अस्तूप में ठीक है, देखेंगे तो बुद्ध से सम्मंधित, जो भी उनके सरीर से सम्मंधित चीज़ें यहां पर रखे जाती है, जैसे मैं बताया था, दात हो गया, या फिर बाल हो गया, ठीक है, नाखून हो गया, तो अब यहाँ पे रखा जाता है सारी रिक्ट उसके बाद होता है यह कूर होता है पारिभ्धॉगय कस्तूप। पारिभ्धॉगय कस्तूप। Augie कस्तूप में देखेंगे तिसमें चरण बुध का जो चरण हो पात्र हो गया, पारिभाओगी, उसके बाद यहां पे हो जाएगा कुछ उदेसी का, जो किसी ने किसी उदेसी के लिए यहां पे बनाया गया, उदेसी का अस्थूप, जैसे कि यहां पे कोई बड़ा नाम ले ले जे बुद्धरम का, सारनात, लुंबनी, ठीके, बोध गया, इसके अलावा यह होता है संकल्पित अस्थूप, इसमें आपको देखने के लिए मिल जाएगी, ठीके, बौध तिर्थ अस्थलों के संबंधित, बौध तिर्थ अस्थल जहां पे मौजूद है, ठीके, अब आई यह बात करते हैं, आपको यहां पे कुछ परमुख अस्थ अस्थूपों की, तो कुछ परमुख अस्थूपों में, जैसे की सब यहां पे नाम लिखा है, सारनाथ हो गया, लूम्बनी हो गया, बोध गया, साची का अस्थूप, सब यहां पे कुछ परमुख अस्थूपों में, ठीके, आपको मेंसन कर देना है, चलिए, अब आई न चैते का मतलब आप लोग थोड़ा समझने का प्रयास किजिए ठीक है चैते का मतलब होता है पूजाग्री पूजाग्री ठीक है जैसे कि यह आपको अस्तूप में भी देखने के लिए मिल जाएगा और उसके लाव विहार के अंदर में भी उपियसी का पूछा गया प्रसन है पूजाग्री चैते अस्तूप में भी और बिहार में भी जैसे यहां पर बना हुआ है तो बीच में जो भाग है जहां पर बुद्ध के मूरतियों गयरा रखी जाती है चैते उसको बोला जाता है ठीक है ठीक वैसे ही बिहारों में भी आपको देखने के लिए मिल जाएगी कि जहां भी हार होता है विच्चुक लोग रखते हैं समच सकते हैं अगर वहां पर कोई अस्तूप नहीं बना है या फिर बरसात के दिनों में धिक्कद हो इनको बाहर निकल ले में तो बुद्ध की पूजा करने के लिए विहार के अंदर ही बुणा होता है तो एक होता है विहार धर रखेगा विहार इसको बोला जाता है गुफा विहार गुफा विहार चुकि ये गुफाओं में ठीक है गुफा नुमा अकरिती में ही इसको ठीक है सेटल किया जाता है खासकर पहाडों को काट काट के और दोनों को मिला देंगे तो बन जाएगा ये गुफा अब UPSCK से पुरस न पूछा था कि जहां चैते होता है वहां बिहार होता है ठीक है जहां बिहार होता है वहीं चैते होता है जहां स्थूप होता है वहीं चैते होता है तीन टाइप का स्टेट्मेंट हो गया अब पुरस न पूछ दिया था ओले वाफ ठीक है तो आप समझ ही करनी है अब यहीं है ठीक है अब थोड़ा इसकी संबना चाना का बारे में हम लोग देख लेते हैं यहाँ पर क्या होता है ठीक है तो शुरुवात में देखे possível हैं विरितकार आपको विरित के रूप में कुछ इस टाइप का आपका संप राजना देखने के लिए मिल जाएगे ठीक है यह होता था परवेश द्वार यह होता था परवेश द्वार अब सपोर्ज कर यह ठीरी डाइमेंसलन के बहुत बड़ा कोई चटान है ठीक है चटान को काटा गया है तो उसमें ठीक है परवेश द्वार तो बनाया जाएगा न उसके अंदर घुचने के लिए अंदर कच्छा होता था बहुत सारा जो कच्छा जो बनाया जाता था रूम ठीक है आयतकार रूम इसमें होता था शुरुवाती तोर पे बाद में बहुत बड़ा आयतकार ही बनाया जाने लगा ठीक है आयतकार ठीक है ध्यार रखेगा इसके दिवारों पे ताकि साप सुत्रा दिखे पॉलिस चड़ाया जाता था दिवारों पे पॉलिस लगाया जाता था ठीक है पॉलिस लगाया जाता था और जो भी परिवेश द्वार्द था देख रहे न ये पीलर जो होता था इसमें लकड़ी का पत्थर का जो पीलर होता था इसमें अलंकरण किया जाता था खास कर इसमें पौसूओं की आकरिती को बनाया जाता था अब आई हम लोग प्रमुक गुख भीहारों की बात करते हैं इसी के अंतर्गत प्रमुक गुफ़ा बिहार ठीक है प्रमुक गुफ़ा बिहार सबसे पहले हम लोग यहां पर बात करते हैं ठीक है अब बराबर की पहाड़ी की बराबर की पहाड़ी बिहार में ही इस दित हैं ठीक है यहां पर करण चौपर गुफा करण चौपर गुफा यह दोनों ही गुफाओं में शुरुआते तर पर देखेंगे तो आजीवक संप्रदाय के लोग रहते थे आजीवक संप्रदाय के लोग यहां पर रखते थे अब समझ रहे ना आपको मैं एक कॉंसेप्ट में समझाता देखिए यहापे जब बुद्ध और जैन धरम का जब आगमन होगा ता आपको क्या लग रहा है कि बुद्ध और जैन समाज में आए और अच्छी अच्छी बाते करने लगे उच्छी सतावी सापूर में और फ्यमस हो गए देखिए ऐसा नहीं होता है ठीक है बुद्ध और पहले ही देखेंगे तो उस समाज में जो भी कुरुतिया धरमकान अडंबर ठीक है जो भी सारी कुरुतिया मौजूद थी उन्हीं सारे चीजों को बुद्ध और जैन धरम ने ठीक है अपने लोजिकल तारकिक माधियम से ठीक है उसको उठाने का परियास किया और इसमें ल लग लग ब्रामर्ड लोगों के त्वारा जब किया गया तो उपनासदिय जब चिंतकों का जब आग्मन होगा उपनासदिय चिंतकों ने इसी में पूरी तरीके से लॉजिकल तरीके से तारकिक तरीके से अपनी बातों को रखा जो की इस करमकान या फिर जो ठीक है नेरो म संप्रदा है मखली गोसाल के द्वारा मखली गोसाल के द्वारा एक किया गया तो ये कुछ फेमस हुआ ये कोर भी चरधारा का नाम है लोकायत संप्रदा है लोकायत इसके नाम से आप लोग भली भाचित परीचित होंगे ठीक है चारवाक के द्वारा चारवाक के द्वारा भी लाया गया, तो यह लोग बहुत अदिक फेमस नहीं हुआ, बुद्ध और जैन क्या हो गया, फेमस हो गया, तो आपको धियान रखना है, उसी से सम्मंधित है यहां पर आजीवक संप्रदाय, ठीक है, अजीवक संप्रदाय, ठीक है, मखली को साल के द्वारा, तो यहां प पहाडी को इसमें दो सासकुन ने बनवाया देहां रखेगा दो सासकुन में यहां पर यहां पर बराबर में नाम आ जाएगा असोक का और यहां पर एक नाम होगा असोक का और दूसरा नाम होगा यहां पर दसरत का उसके पौत्रा दसरत का ठीक है तो असोक के द्वारा तीन तो बनाया गया है यहाँ एकिपल आ यहाँ पर घूपी गोफा । लोमस शयू की गोफा ileo差不多 कि उन्हों उसके लाव करते घला होगा है वर्थिका के घुफ तीन वैसे ही यहां पर दसरत के द्वारा भी निर्मार किया गया है जैसे कि गोपी गुफा ठीक है और भी हो जाएगा वेदान्तिका की गुफा ठीक है और हो जाएगा बहायक की गुफा ठीक है तो यहां पर दसरत के द्वारा जो भी चैते और बिहार का निर्मार कराया गया था वहाँ भी इस चीज़ को हम लोगो ने यहाँ पे देख लिया ठीक है तो पूरा पूरा यहीं है इसका आयतकार दे यहीं है संरजना देख रहे हैं न यहाँ पे यह जो चैते और बिहार का इसका बेलनाकार छट भी होता था बेलनाकार छट ठीक है बेलनाकार छट का इस प देखने के मिल जाएगा अलंकरण अलंकरण किया गया है ठीक है अलंकरण इसमें नकासी किया गया है नकासी ठीक है चलिए अब आई हम लोग बात करते हैं next यहाँ पर लोक कला को लेके या फिर मुर्थी कला को लेके लोक कला आप लोग हेडिंग डाली है चुकि आप सोतंत्र जो कलाकार है लोक कला लोक कला तो लोक कला में हम लोग ने देखा हुआ था कि इसमें अस्तंब के उपर अस्तंब के उपर पसु आकरिती का इसमें निर्माड भी किया गया था दोसरा है यहाँ पे स्वतंत्र कलाकार द्वारा स्वतंत्र कलाकार द्वारा нिर्मित मुर्तिया निर्मित मुर्तिया ठीक है तब इसको थोड़ा आप लोग समझने की कोशिस कीजिए सो तंत्र कलाकार द्वारा निर्मित मूर्थिया फिक है अब इसमें देखेंगे तो बहुत सारा जो बहुत ही बड़ा-बड़ा हो सकता है यहाँ पर में लिखें देखें कि बिसाल यहीं पर हम देख लोग देखते हैं बिसाल आकर्शक सरीर पर एकदम कपड़ा डाले हुए कुछ-कुछ मूर्थियों में लगता है कि वर्तमान टाइप का अब हूसर पहने हुए एकदम पॉलिस लगा हुआ है उन मूर्थियों में सारी आपको भिसिस्ताई देखने के लिए मिल जाएगे ठीक है बड़ा-बड़ा कर्शक शरीर पर कपड़ा डाले है भूसर पहने हुए पॉलिस दार मूर्थियों आपको देखने के लिए मिल जाएगी और इसमें सबसे बड़ी खासिया थे कि सोतंत्र कलाकारों के द्वरा बनाया जा रहा है ति इसमें भारतिया जन जीवन को दिखाया जाने का परियास किया जाता था साथ में देवी देवता है जिस किसी देवी देवता को मानते थे उसका विचित्रड करने का यह लोग परियास करता था जैसे कि इसमें सबसे बड़ी मात्रा में जो मूर्ति मिली है याच्छोर याच्छडी की मूर्ति याच्छोर याच्छडी याच्छडी को मना जाता है उस समय में ठीक है ये लोग ठीक है धन धान निया भर देने वाले ठीक है उन्हें लोगों की छाओ पूरा करने वाले यह चोड़ी अच्छड़ी होते थे ति इसकी लोग उसमें खूब अच्छी मातरा में ठीक है पूजा करते थे कुछ मूर्तिय में मिली हुई है जिसे कि पत्ना में पत्ना में आपको दो जगाएं मूर्ति देखने के लिए मिल जाएगी पहला तो यहाँ पे हो जाएगा ठीक है लोहानिपूर में लोहानिपूर में यहाँ पे यस की मूर्ति जो मेल है यच की मूर्थी मिला हुआ है ठीक है नगन रूप में वहीं पत्ना में जो दूसरा जो मिला हुआ है बिहादी संदार दिदार गंज से दिदार गंज से यहाँ पर यच्छडी की मूर्ती मिली हुए यच्छडी की मूर्ती मिली हुए एकदम नारी संदर्य को इंडिकेट कर रही है नारी संदर्य को इसमें दर्साया जा रहा है चमकीला एकदम पेंट एकदम लगा हुआ है और जितना भी यच यशड़ी की मुर्ति मिली है उसमें एक चीज common होगा ध्यान रखेगा चमकदार बलुगा पत्थर का बार बार मैं लुखूंगा नहीं यहाई फिम हेडिंग डाल देता हूँ मध्य परदेश में एक जगा का नाम है बेस नगर यहाँ से आपको यच छीड़ी की मुर्ति मिलेगी ठीक वैसे ही ठीक एकदम सुंदर ठीक है नारी संदर्य को एकदम दिखा रहे है थोड़ी इसकी हाइट अधिक है 6.7 फिट के असपास वैसे ही यहाँ पर प्रखम थीक है यूपी यूपी के मत्वुरा में आपको देखने के लिए मिल जाएगा यहाँ पर यच की मुर्ति मिली है यच की मुर्ति बिल्कُल मौरे कालीन वेस भूसा को इसमें दिखाया गया है मौर्य कालीन ठीक है वेस भूसा को दिखाया गया है लगवग साथ फीट उची ये मुर्ती मिली हूए ठीक है येच की मुर्ती है इसके अलावा आपको और भी ये UP में राजघाट में ठीक है, राजघाट में वरालसी में वरालसी में इसमें तीन परमुख, तीन परमुख मुखो वाला यच की मूर्ती मिली है धान रखेगा, यच की मूर्ती यहाँ पर मिली हुई है, तो ऐसे कुछ एकजामपल के रूप में आपको कोट कर देना है, ठीक है, इसी टाइप का आपको परजेंटेशन देते चलना है, इसके मूर्तियों के बारे में जो सोतंतर कलाकारों के द्वारा बनाया जाता था, अन्य मूर्तियों में, जो कि आम जन जीवन को भी ध्यान में रखा जाता था, इसमें देखेंगे न, तो कोई यह जो थे बिसेसगे नहीं होते थे, कोई मूर्ति के बिसेसगे नहीं होते थे, जो द्वारा जो निर्मित कुछ परमुक बस्त भी है जैसे कि यहां पर देवता खिलावना एकदम हडपा काल डाइब का को दिखाए देगा ठीक है खिलावना अभूसर ठीक है इसके अलावा मनका मनका ठीक है सब आपको यहां पर देखने के लिए मिल जाएगी इसे कुछ इंप पटना में बुलंदी बाग से यहां पर नारी हो जाएगा यह बाला की मूर्थी मिली है बाला की मूर्थी पटना में ही कुमहरार से कुमहरार से हसते हुए हसते हुए लड़के और लड़की का चित्र मिला हुआ है लड़के और ठीक है लड़की का यहां पर चित्र मिला हुगा है उसी तरीके से यहाँ पे देहरादुन जंगल वाला इलाका है ठीक है और जंगलों में भारी मत्रा में हाथी पाये जाते हैं कालसी से ठीक है वहाँ पे हाथी के चित्र मिला हुगा है हाथी का चित्र उसी तरीके से हैं यहाँ पे लोहानीपूर लोहानिपूर में ठीक है पटना से ध्यान रखेगा पटना के लोहानिपूर में ध्यान रखेगा यहां पर जैन तिर्थंकर की मूर्ति मिली है जैन तिर्थंकर की मूर्ति मिली हुई है उसी परकार से धौली उडीसा के छेतरों में हाथी का चित्रा चुकि उधर भी बड़ी मात्राय में जंगल पहाए जाते हैं हाथी का चीतर आपको देखने के लिए मिल जाएगी तो इस अब एक्जाम पाल आप लोगों को ध्यान रखना है और एक्जाम में मैं बार बार बखा रहा हूँ ठीके से मेंसन भी अच्छे तरीके से करना है अब आई हम लोग बात करते है इसकी अलोचनात्मक समिक्षा की अलोचनात्मक परिच्षड कैसे आपको अलोचना करनी है अलोचनात्मक परिच्षड द्यार रखेगा अलोचनात्मक परिच्षड या एक मैं और सब हेडिंग इसी केंदर कर देता हूँ ठीक है बिदेशी परभाव चुकि यहाँ प्रस न देखने के लिए मिलता है तो इसी का अंतरगत वो कभर हो जाएगा देखे सबसे बहले हम इसके में बात करेंगे भूमिका की ठीक है थोड़ा बहुत आपको इंट्रक्शन दे देना है कि यहां पर बिदेशी परभाव के अंतरगत यहां पर इरानी परभाव इसमें दिखाया गया है दिखाया क्या गया है मनें बहुत सारी थियांसकारों के द्वारा यहां रोप लगया जाता है कि जो मौरेकाल में जो भी यहां पर चित्र मौरेकाल में जो भी यहां पर चित्र जो बन रहा था ओ इरानी प्रभाव इसमें बहुत आयत रामातरा में देखने के लिए मिला इसलिए बोलता है लोग की एरानि जो ठीक है वास्तो कला का ही एक तरीके से हां पर क्या किया गया एक कोपी किया बुदा हो जाएगा यहां पर भीभख में जूकि बैलेंस करके लिखना होगा पक्ष की बात करे तो कुछ लोग है कुछी थियासकार हैं जैसे किจะ जोन मार्सल का नाम आएगा सब विदेशी थियासकार है ना कभी भारतियों को महत्तों नहीं दे गए लोग जोन मार्सल अलेक हो जाएगा बसी बाउन इस लोग देखों यहाँ पर क्या करता है लोजिकल तरीके से बातों को रखने का प्रयास करता है ठीक है कि जो भी यहाँ पर इरानी जो प्रभाव है ठीक है खास कर राजपरसाद में या फिर अस्तम की सनरचना हो गया फिर जो भी यहाँ पर पत्थर की जो मुर्ती मिली है बहुतायत मातरा में पत्थर की मुर्ति में लिग हुई है उल्टा कमल मिला हुआ है उल्टा कमल या जो भी चमकीला पॉलिस जो भी आपे मिला हुआ है सब एक किसिन किसी रूप में देखेंगे तो ये तो पहले से यहाँ पे ठीक है इरानी समराजे मौझूद था इरानी समराज नहीं मतलब समझ रहे ना, उससमें नाम आप लोगे ऐ coverage को बोल जाता है हकमनी समराज, इंग्लिस में उसी को archimden, archmenium समराज बillery बूलो जाता है, इसी समराज को सिकंदर रurn दला हुआ, ठीक है, भारत आया रखेगा इसी समराज को, हकमनी समराज को, सिकंदर न लोग आते हैं जाते हैं बैपार भी करते हैं तो कुछ उन लोगने हमारे चीज़ों को जाना हमने कुछ उनकी चीज़ों को जाना तो यहां पर लगा हिराता है तो यहां पर आपको बताना है कि देखो जो भी यहां पर तुम लोग राजपरसाद के बात कर रहे हो पातली पूतर में जो राजपरसाद बना था बिल्कुल यहां पर सोतंतर बना हुआ था पीलर में किसी परकार का छट जो था ध्यार रखेगा ठीका नहीं था, पीलर के उपर कुछ बनाया नहीं गया था, पीलर के उपर कोई आकरिती यहां पर नहीं है, लेकिन यहां के राजपरसाद में पीलर के उपर यहां पर यहां पर बनाये गई थी, दूसरा बताना है यहां पर जो अस्तम जो पाया गया है इसमें आपको देखने के लिए अस्तम के ऊपर पासू के अकृति अस्तम के ऊपर देखेंगे तो पासू के आकृति हैं देखने के लिए मिलेगी, जो कि यहाँ पे इस हक्मनी समराजय में आपको देखने के लिए नहीं देखने के लिए मिलेगी, ठीक है, तो अस्तम के उपर ध्यान रखेगा पसू और तो और यहाँ पे कुमहरार में देखेंगे तो कुछ पे पसू भी नहीं है कुमहरार में देखेंगे तो कुछ पसू की भीयाकर्य आकरिती यहां पर नहीं आपको दिखाए देगी कमल की बारे में हम लोग बात करें यहां पर कमल में क्या दिक्कत है तो देखें ठीके उल्टा कमल तो यहां था वहां भी है लेकिन यहां के कमल में अलंकरण बहुत बड़ी मात्रे में किया जाता था कुछ स्कुल मिला के आप देख रहे नहीं आप एक हर जगा जो कौपी करने का प्रयाज किया जा रहा है ठीक है यह कहिन कही निरर्थक सावित हो रही है ठीक वैसे ही भारत के समिधान में भी आरोप लगता है कि भारत का समिधान उधार का थैला है ब्रिटिस समराजय का दिया हुआ ठीक है कह सकता है कि दान दचड़ा है बहुत सारे जो अरोप लगते थे आज तक लगते हैं तो क्या ऐसा कहाना पूरी तरीके सही होगा भारत ने पूरे बिस्व का इतिहांस को एकदम खंगाल डाला भारत की ठीक जो भी समिधान समिधी क बिल्कुल इसे कॉपी पेस्टि आप नहीं कहा जा सकता है तो यहां पर आपको समझना है कि समकली आपको बतानी कोसित करना है समकली सभ्यता थी तो थोड़ी बहुत हो सकता है कि क्या पता कि उन्होंने हमारी चीजों को लिया हो थोड़ा भूत हमने भी ठीक है उनकी चीज रहेम लोग तो इसमें बहुत सारे मौलिक ततो का समयवेस किया गया मौलिक ततो का समयवेस जिसे की कमल में अलंकरन किया गया अस्थम में पसुव का चीतर बनाया गया अस्थम बिलकुल ये कासमक थी इसे हरक जगह का आपको दिखाई ठीक है मतलब दिखाने की कोशिज करना खासकर इसमें राजकी अततों को सामिल किया गया, या फिर इसमें आम जन जीवन को भी सामिल करने का भरता कि इसने परियास किया, जो बिल्कुल ही देखेंगे, ठीक है, तो एक मौलिकता से एकदम भरा हुआ था, इतनी सारी बाते परियापत है, एक दो लाइन में इसको आप बात करते हैं धरम के साथ संबंध मौरे कला का और धरम के साथ संबंध है तो उसमें समझी रहे होंगे आप लोग ठीक है कि सबसे अधिक जुद था परचली रूप में देखा जाए तो बहुत धरम भी था ठीक है बहुत धरम को राजकी प्रस्रें यहां पर मिला हुआ था तो थोड़ा साब को यहां पर बताने की कटपरियास करना है जैसे कि हम बात करते हैं हैं अस्तंब का अस्तंब इसमें वैदिक धरम से लेके वैदिक धरम से लेके बौध धरम तक की झ्लक मिलती है बौध धरम तक के ढ़िए जलक देखने के लिए मिलती है जैसे आगे चलके देखेंगे तो अस्तमबो में घरुण का छीतर भी आपको ठीके बनाया जाने लगा इसमें देखेंगे तो अस्तूपो का देखें भारी मातरा में निर्मार किया गया जो कहीन कहीं धरम के सांदार, ठीक है, धरम के सांद संबन दिखा रहा है, अस्तुपो का निर्मार हो गया, फिर वहीं सारी बाते हैं, बुद्ध के जीवन को दिखाने का प्रयास किया गया, जाता के कथाओ को दिखाने का प्रयास किया गया, साथ में यहाँ पे जो भी विहार है, उसका ब पर बात कर ले या फिर एक और important चीज है यहां पर जैन दिगंबर की मुर्ति जैन दिगंबर की जो मुर्ति में जो मिली है कहिन के यहां पर देखेंगे तो जैन धरम का भी जैन धरम का भी आपको परभाव दिखाई देगा ठीक है इन सारी बातों को बड़ी ही खुबसूरती से आपको यहां पर लिखना है आप दूसरी बात यहां पर कर दे technologies अगर आप नहीं करेंगे तो यहां पर यह सिगमेंट अगधुरा रहेगा असोग आपको पता होना चाहिए कि खुद ही कलिंग के यूद के बाद से ठीक है बुद्धम सनरम गच्छामी हो गया था जी और जीनों देख की राप पे चल पड़ा था तो ये सब जो कामे करवा रहा है कहीं जहाँ पर ठीक है कलिंग यूद के बाद यहाँ पर असोक के द्वारा ही यहाँ पर करवाया जा रहा है इसलिए असोक ने बहुत धरम का परचार परशार करने के लिए बहुत धरम या फिर असोक ने एक और ची चलाया था धम धम भी चलाया हुआ था धम में अधिकतर जो परभाव है बहुत धरम कहीं है ठीक है इसका परचार परशार करने के लिए अपने बेटा और बेत्री उसका बेटा का नाम था ठीक है महेंदर उसके बेटी का नाम था संग मित्रा इन दोनों को बोधी विरिश को लेके पीपल विरिश को लेके कहां भेजा था स्रिलंका भेजा हुआ था परचार परसार करने के लिए तो देख रहे हैं आपे कैसे मौरे कला पे धरम का जो संबंध है किस तरीके से आप जोड सकते हैं इसी को इन सारी चीजों को आपको अच्छे से ठीक है बताना है अब उसके बाद थोड़ा समलों का यह समिक्षा कर लेते हैं कास्ट में ताकि एनसर आपका बैलेंस हो जाए ओभर ओल इसकी समिक्षा बिल्कुल आप यहाँ पे सुक्तंत रहे समिक्षा कह लेजिए या फिर इसके आप निसकर्स भी बोल सकते हैं ठीक है तो यहाँ पे आपको बताना है कि देखो हड़पकाल में सब चीज खतम हो गया लेकिन पहला जो परियास था उसकी जो निरंतरता है कहिन कहीं आज हमें वर्तमान समाज में देखने के लिए मिल रहे है किसी भी छेतरे में वस्तु हो गया या फिर वस्तु कला के छेतरे में वस्तु कला के छेतरे में ब्यापक सफलता हमें मिलती हुई नजर आ रही है ब्यापक सफलता मिलती हुई नजर आ रही है चाएम लोग मूर्ती की बात करें मूर्ती यहाँ पे बेवस्थित रूप से बनने लगा ठीक है पूरा एक दम दिखने लगा भई, एक नाक है, आख है, ठीक है कान है, बहुत सारा इसमें नया समवेस भी करने का प्रियास किये गया, नया समवेस मतलब कहीं न कहीं है, मौलिकता को इंडिकेट कर रहा है, अस्थम के उपर, ठीक है, लोक कला का भी बल मिला, जैसे पसुओं क क्रिती हो गया आगे चलके बहुत सारे जन्वरों क्रिती जो लोक कला सुतंतर कलाकारों के द्वारा बनाया जा रहा था वो भी यहां पे लगा जाने लगा इसका जो ब्यापक आगे चलके यहीं जो रूप है ब्यापक जो रूप है आगे चलके अलग-अलग छेत्रों में अल तो युनानी सैली से परभावित थी। जिसको बोला जाता था हिलनिस्टिक कला, गंधार सैली। वैसे जब आएंगे गंगा के छेतरों के तरफ ठीक है, तो यदर उत्र पर्दैस में हो जाएगा मथुरा सैली, इसका भी डव्लपमेंट होने लगा। और आगे चल के विकास होने लगा कुल मिला कि origin कौन है यहीं है देख पारे नहीं आप इसलिए मौरे कला को एक विभाजा के रूप में देखा जाता है कि पहले वाला तो खतम हो गया लेकिन आने वाला जो चीज है वो पूरी तरीके से मौरे कला से संबंधित चीज है जो वर्तमान तक अगर देखे तो किसी ने किसी रूप में भले ही उसका लेवल उसका अस्तर ठीक है उसकी संरचना सब बदल चुकी है लेकिन मूल रूप तो कहीं उसी समय से दिया हुआ है जो मानो सभ्यता की पुरंपरता को निरंतरता को यहां पे दरसाता है तो कुल मिला कि यहीं था देखिए मौरे काल से संबन दी पूरा का पूरा मैने कंप्लीट करा दिया आप लोग अपना फीडबाइक जरूर दे ठीक है इसमें क्या इंप्रूब करना चाहिए वीडियो की लंबाई देखिया धीक रहेगी ठीक है नो डाउट जो कितनी सारे जो चीजे है कई सारे आप बुक मौरे करा द需 कमा कर देखिया देला भाउ जया खिए कर दे लोग कर दो सारे इ sólo की लंओ कांईoles